नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विनोद और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ms word के view टैब के Views Block के बारे में। यहाँ पर आप देखेंगे आपको यहाँ पर पांच ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा रीड मोड का। अब इसका उपयोग किस तरीके से किया जाता है, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर कुछ पैराग्राफ्स को इंसर्ट कर लेते हैं। मान लीजिए हमने यहाँ पर 25 पैराग्राफ को इंसर्ट कर लिया। इंसर्ट करने के बाद हम आ जाते हैं वापस से फर्स्ट पेज पर और यहाँ पर इसके हेडर पर हम पेज नंबर सेट कर लेते हैं। तो इसके लिए आपको इसके हेडर टॉप पर जाकर के डबल क्लिक करना होगा। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपके लेफ्ट साइड में पेज नंबर का आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर आपको टॉप ऑफ पेज को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पे कोई भी फॉर्मेट आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए हम चाहते हैं कि हमारा जो पेज नंबर है वो यहाँ पर हमें सेंटर में दिखाई दे, तो यहाँ पर हम इस वाले फॉर्मेट को सिलेक्ट करेंगे और इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमारे सामने पेज नंबर दिखाई दे जाएगा। नीचे की तरफ अगर हम स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर हमें पेज नंबर दो दिखाई दे रहा है और ऊपर की तरफ अगर हम स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे पेज नंबर वन आपको दिखाई दे रहा है। अब हम बात करते हैं view टैब के इन सभी ऑप्शंस के बारे में। अब सबसे पहले आप देखेंगे हमारा जो पहला ऑप्शन है वो है रीड मोड। रीड मोड पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा जो पैराग्राफ था वो आपको यहाँ पर रीडिंग मोड में दिखाई दे रहा है, यानी आप बहुत आसान तरीके से इसको रीड कर सकते हैं। यहाँ पर आप चाहें तो यहाँ पर राइट साइड में जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर पेज नंबर चेंज हो जाएगा और आप देख सकते हैं आप एक साथ यहाँ पर दो पेजेस को आसानी से रीड कर पाएंगे। और इसके अलावा अगर आप पीछे जाना चाहें तो यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपको एक बटन दिखाई देगा, इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से वापस से आप अपने पिछले पेज नंबर पर जंप कर जाएंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर जो हमने पेज नंबर लगाया था वो आपको यहाँ पर दिखाई नहीं देगा। इसके अलावा अगर आप पेज नंबर यहाँ पर चेंज करना चाहते हैं तो आप अपने माउस के स्क्रॉल को जैसे यहाँ पर घुमाएंगे तो आप देख सकते हैं आपका पेज यहाँ पर अपने आप मूव होता चला जाएगा। अब इसके बाद हम इसे स्कैप करके वापस से अपने उसी डॉक्यूमेंट पर पहुंच जाते हैं। इस ऑप्शन का यूज़ आपको समझ में आ गया होगा। इस ऑप्शन का यूज़ किया जाता है किसी भी बड़े डॉक्यूमेंट को आसानी से रीड करने के लिए। इसके बाद दूसरा जो ऑप्शन है आप देखेंगे हमारा जो दूसरा ऑप्शन है वो है यहाँ पर प्रिंट लेआउट। प्रिंट लेआउट का यूज़ किया जाता है कि आप अपने डॉक्यूमेंट को देख सकते हैं कि आपका डॉक्यूमेंट प्रिंट होने के बाद कैसा आपको दिखाई देगा। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको मार्जिन्स दिखाई दे रहे हैं और आपका जो डॉक्यूमेंट जैसा आपको दिखाई दे रहा है ऐसा ही आपका प्रिंट होगा। हम इसको कंट्रोल एफ टू की मदद से प्रिंट प्रीव्यू में भी देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके चारों तरफ का जो मार्जिन है वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है और आपका डॉक्यूमेंट बिल्कुल इसी तरीके से प्रिंट होने वाला है। तो दोस्तों इन दोनों का मतलब आपको समझ में आ गया होगा।
इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर वेब लेआउट की। अगर आप वेब लेआउट पेज पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका जो डॉक्यूमेंट है वो यहाँ पर आप देखेंगे वेब लेआउट के view में दिखाई देगा। अब वेब लेआउट का जो पेज होता है यानी इंटरनेट का जो पेज होता है वो काफ़ी बड़ा होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आप यहाँ से अपने पेज को जूम और जूम आउट कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस view के अंदर भी आप अपने डॉक्यूमेंट को यहाँ पर रीड कर पाएंगे, बट यहाँ पर आपको कोई भी पेज नंबर दिखाई नहीं देगा। जैसा कि आपको प्रिंट लेआउट में दिखाई दे रहा था पेज नंबर, उसी तरीके से यहाँ पर भी कोई पेज नंबर दिखाई आपको नहीं देगा। यानी इस view का यूज़ आप अपने बहुत बड़े डॉक्यूमेंट को एक ही पेज पर रीड करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं अगले view की। अब यहाँ पर आप देखेंगे जो हमारा अगला view है वो है आउटलाइन। अब हम अपने इस डॉक्यूमेंट को Outline View में कन्वर्ट करेंगे, तो इसके लिए हम आउटलाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे हमने Outline View को यहाँ पर सेलेक्ट किया, उसके बाद आप देखेंगे आउटलाइनिंग के नाम से एक नया ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। अब इसमें आप देखेंगे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, तो हम एक एक करके इन सभी ऑप्शंस को समझते हैं। जैसे मान लीजिए हम सबसे पहले पैराग्राफ वन को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे आपको यहाँ पर बॉडी प्लस लेवल्स दिखाई देंगे। इसमें से आप अपने डॉक्यूमेंट को किसी भी लेवल में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से हम सबसे पहले पैराग्राफ वन को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक एरो दिखाई देगा। इस एरो की की मदद से आप अपने डॉक्यूमेंट को लेवल में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर इसे क्लिक करते हैं तो क्लिक करते ही आप देखेंगे हमारा जो डॉक्यूमेंट था वो यहाँ से एक हेडिंग में कन्वर्ट हो चुका है। इसके अलावा यहाँ पर आपको दिखाई देगा शो टेक्स्ट फॉर्मेटिंग का एक ऑप्शन। अगर आप इस पे से टिक हटा देते हैं तो आप देखेंगे इसके ऊपर जो भी फॉर्मेट था वो यहाँ से हट जाएगा। और इसके अलावा जैसे मान लीजिए हम यहाँ से एक पैराग्राफ को छोड़ करके यहाँ से दूसरे वाले पैराग्राफ को सेलेक्ट करते हैं और इसके बाद हम वापस से यहाँ पर क्लिक करके इसे लेवल थ्री में कन्वर्ट कर देते हैं। अगर आप यहाँ पर बैक एरो को यूज करेंगे तो आप देखेंगे ये हमारे डॉक्यूमेंट को लेफ्ट साइड में मूव करेगा। और इसी तरीके से अगर हम इसे और भी मूव करना चाहते हैं तो यहाँ से आप क्लिक करके इसे और ज़्यादा मूव कर सकते हैं। डबल एरो की मदद से आप इसको वापस से वैसा ही बना सकते हैं जैसा ये पहले था। तो फिलहाल हम इसे लेवल में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर इसे सिंगल एरो पर क्लिक करेंगे। तो आप देखेंगे हमारे ये दोनों के दोनों डॉक्यूमेंट्स आपके लेवल में कन्वर्ट हो चुके हैं। पहला वाला डॉक्यूमेंट आप देखेंगे लेवल टू है और दूसरा वाला डॉक्यूमेंट हमारा लेवल थ्री है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं शो लेवल्स का एक ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देगा। इस पर आप क्लिक करके जिस भी लेवल को देखना चाहते हैं उस लेवल को जैसे यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे केवल वही लेवल आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लेवल टू को हमने सेलेक्ट किया तो लेवल टू का आपको यहाँ पर view दिखाई दे रहा है। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर लेवल थ्री को सेलेक्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लेवल थ्री भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसके अलावा हम यहाँ से प्लस वाले आइकन पर क्लिक करते हैं। प्लस आइकन पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो इस लेवल के अंदर जितना भी हमारा मैटर छुपा हुआ था, यानी जितना भी मैटर हमारा कंप्रेस था, वो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पर पहले वाले लेवल को सेलेक्ट करके जैसे प्लस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो इसके अंदर भी हमने जो भी अपना डॉक्यूमेंट कंप्रेस किया था वो भी आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगा।
या फिर आप इसे माइनस करके वापस से कंप्रेस कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इसे अभी ओपन रहने देते हैं और इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपको यहाँ पर डाउन और अप का एक ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आप किसी लेवल को डाउन या अप करना चाहते हैं तो उस लेवल पर आपको क्लिक करना होगा और यहाँ से डाउन वाले बटन को जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका वो लेवल नीचे की तरफ जाता चला जाएगा। इसके अलावा अगर आप इसे ऊपर ले जाना चाहते हैं तो इस एरो की मदद से आप इसे वापस से ऊपर सेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने लेवल्स को यहाँ पर ऊपर या नीचे सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर इस ऑप्शन को मैं पहले ही बता चुका हूँ, उस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपका जो भी डॉक्यूमेंट था वो यहाँ पर कलर फॉर्मेट में आपको यहाँ पे दिखाई देगा। इसके नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा शो फर्स्ट लाइन ओनली का। अब इसका क्या यूज है, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो पैराग्राफ है यहाँ पर पूरा का पूरा आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। मगर आप चाहते हैं कि आपका जो पैराग्राफ है उस पैराग्राफ का केवल फर्स्ट लाइन ही आपको दिखाई दे, तो उस सिचुएशन में आप इस वाले चेकबॉक्स पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस वाले चेकबॉक्स पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं इन सभी डॉक्यूमेंट्स में जो इसकी फर्स्ट लाइन यानी पैराग्राफ की जो फर्स्ट लाइन है केवल वही आपको दिखाई देगी, इसके अलावा कोई भी और word आपको यहाँ पे दिखाई नहीं देगा। इस चेकमार्क को जैसे आप हटा देंगे तो वापस से आपको पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। दोस्तों इस तरीके से इन सभी लेवल्स का, इन सभी ऑप्शंस का आप यहाँ पर आसानी से यूज कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पर शो डॉक्यूमेंट्स की। यहाँ पर शो डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर काफी सारे ऑप्शंस और ओपन हो जाएंगे। इसके बाद आप यहाँ पर एक ऑप्शन देखेंगे इंसर्ट का, यानी इंसर्ट वाले बटन पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो इसके अंदर आप कोई सब डॉक्यूमेंट को इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम चाहते हैं कि इस डॉक्यूमेंट के अलावा हमारी कोई और भी फाइल है जिसको हम अपने इस डॉक्यूमेंट में इंसर्ट करना चाहते हैं, तो उस सिचुएशन में आप इंसर्ट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ से इंसर्ट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद जहाँ पर भी हमारी फाइल है हम यहाँ से उस फाइल को सेलेक्ट करेंगे। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ से microsoft वाली फाइल को सेलेक्ट किया और यहाँ से हमने ओपन पर क्लिक कर दिया। जैसे हम इसे ओपन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो भी डॉक्यूमेंट था उसके अंदर microsoft की जो हमारी दूसरी ms word की फाइल थी वो यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगी। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर कोलैप्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर इसे ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे ये हमें सेव एज के लिए मूव कर देगा, यानी आप अपनी फाइल को यहाँ पर, आपसे बोला जाएगा कि आप अपनी फाइल को यहाँ पर सेव कर दीजिए। तो फिलहाल हम अभी इसे सेव नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ से बैक बटन पर क्लिक करते ही वापस से इसी डॉक्यूमेंट पर जंप कर जाएंगे। अब आप देखेंगे वो डॉक्यूमेंट हमारा यहाँ पर हाइड हो चुका है और यहाँ पर आपको दिखाई देगा एक लिंक, यानी इस लिंक को अगर आप ओपन करना चाहते हैं यानी उस डॉक्यूमेंट को वापस से आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एक्सपेंड सब डॉक्यूमेंट पर क्लिक करना होगा। जैसे आप एक्सपेंड सब डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। और उसके बाद वापस से कोलैप्स को आप ऑफ करेंगे तो वापस से आपका जो डॉक्यूमेंट है वो एक लिंक में जनरेट हो जाएगा। इसी तरीके से अगर आप इसे लॉक डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे तो आपका ये डॉक्यूमेंट यहाँ पर लॉक कर दिया जाएगा।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो डॉक्यूमेंट था वो यहाँ पर लॉक हो चुका है। और वापस से अगर आप इसे एक्सपेंड करेंगे तो वापस से हमारा डॉक्यूमेंट एक्सपेंड हो जाएगा। और इसके बाद अगर आप शो डॉक्यूमेंट पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जो भी आपके ऑप्शन यहाँ पर थे वो सारे के सारे ऑप्शन यहाँ पर हाइड हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप आउटलाइनिंग ऑप्शन का यहाँ पर यूज कर सकते हैं। फिलहाल हम इसे क्लोज आउटलाइनिंग view को यहाँ पर क्लिक करेंगे ताकि हमारा जो डॉक्यूमेंट था वो यहाँ से क्लोज हो जाएगा। अब इसके बाद आप देखेंगे view टैब में हमारा सबसे लास्ट ऑप्शन आपको दिखाई देगा ड्राफ्ट का। तो इस view में आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो डॉक्यूमेंट है वो यहाँ पर ड्राफ्ट फॉर्मेट में आपको दिखाई देगा, यानी यहाँ पर आप किसी भी हेडिंग्स का यहाँ पर या किसी भी आउटलाइन का यहाँ पर आप यूज़ नहीं कर सकते हैं और ना ही पेज नंबर आपको यहाँ पर दिखाई देने वाला है। अब आप अपने इस डॉक्यूमेंट को आसानी से रीड कर पाएंगे। ये भी डॉक्यूमेंट आपका रीड मोड के लिए ही इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, इस तरीके से आप ms word के views के सभी ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।